हेलो my dear ones, आज मैं बात करने वाली हूँ भावनाओं के नियंत्रण के बारे में। कई बार ऐसा होता है ना, किसी का व्यवहार, किसी की कोई बात या किसी के देखने का तरीका भी हमें इतनी पीड़ा पहुंचा देता है, ऐसा लगता है कि जैसे उसने हमें पूरी तरीके से तोड़ दिया है अंदर से, और हमारे ही वो बिखरे हुए टुकड़े हमें इस कदर चुभ रहे होते हैं, इतना तकलीफ़ दे रहे होते हैं, इतना रुला रहे होते हैं, अंदर तक हम पूरी तरीके से बिखर चुके होते हैं और हमें ऐसा लगता है कि कोई हमें समझ ही नहीं रहा है और हमारी भावनाएँ नियंत्रण से बाहर हो जाती हैं, इतनी बेकाबू हो जाती हैं कि उस वक्त बस मन में सारे के सारे नेगेटिव थॉट्स चलते हैं, वही अजम्पशंस चलती रहती हैं। वैसा ही जब हमें लग रहा होता है ना, तो हम वैसे ही सोच कल्पनाओं में पूरी तरीके से अपने जीवन को अंधकार में देखने लग जाते हैं और पूरा टूट जाते हैं। हुआ होगा आपके साथ भी ऐसा, आज भी होता होगा या अभी तक नहीं हुआ तो कभी कुछ ऐसा मौका आ सकता है। तो हुआ है तो भी, अभी हो रहा है या कभी आने वाले भविष्य की संभावना से बचने के लिए हर लिहाज से जो आज मैं आपको बताने जा रही हूँ, समझाने जा रही हूँ, उसका आपको समझना और अपने जीवन में उतारना बहुत ही ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है। समझिए होता क्या है, जब भी हम हर्ट फील करते हैं, बहुत ज़्यादा अंदर से टूटा हुआ महसूस करते हैं, तो वो सब हमारी खुद की भावनात्मक कमज़ोरी की वजह से होता है। क्योंकि किसी में भी इतनी ताकत होती ही नहीं है कि वो हमें हर्ट कर सके। फिर से सुने, किसी में भी इतनी ताकत होती ही नहीं है कि वो हमें हर्ट कर सके, क्योंकि हर इंसान की पहुंच सिर्फ और सिर्फ हमारी बाहरी दुनिया तक है। हमारे अंदर की दुनिया के हम बादशाह हैं और उसमें क्या चीज़ एंटर करेगी ये हमारे हुक्म पर निर्भर करेगा। फिर भी बादशाह होते हुए भी हम ऐसे भिखारियों की तरह रोने क्यों लग जाते हैं? क्योंकि हमें पता ही नहीं कि ये बादशाहत हमारे पास है, इसलिए हम बादशाह होते हुए भी अपने आप को भिखारी मानकर रोते झींकते रहते हैं। हमारे अंदर का जो पूरा साम्राज्य है उसको बिल्कुल ऐसे ही अच्छे से रखना, उसमें खुशहाली रखना, ये सब हमारी जिम्मेदारी है। अब होता क्या है, हमारी परवरिश ही ऐसे माहौल में हुई भी होती है जहाँ पर हमने ज़रा ज़रा सी बातों पर लोगों को रोते हुए, परेशान होते हुए, दूसरों को दोष देते हुए सुना होता है, देखा होता है और हमने यही सीख लिया होता है कि शायद यही होता है।
अब हमने क्योंकि ऐसा ही देखा है, सुना है, यही सीखा है, तो हमें ऐसा लगता है कि जैसे हमें खुश रखने की, हमारे इमोशंस को प्रोटेक्ट करने की ज़िम्मेदारी किसी दूसरे की है, जबकि ये ज़िम्मेदारी तो हमारी है, किसी दूसरे की है ही नहीं। बट क्योंकि हमारी रॉन्ग लर्निंग हो जाती है, इसलिए हमें ऐसा लगता है कि ये ज़िम्मेदारी दूसरे की है। अब देखिए, कोई भी इंसान है, वो कुछ भी बोलता है, किसी भी बात का कोई भी मतलब निकालता है, किसी भी तरीके से हमारे साथ व्यवहार करता है, चेहरे के हाव भाव मेंटेन करता है, वो सब किस वजह से होता है उसके साथ? जो उसके अंदर भरा हुआ होता है। अब सबके अंदर कुछ अलग-अलग भरा हुआ है। अब आप सबके अंदर तो सब चीज़ें खाली करने नहीं जाएंगे, फिर उनके अंदर अपनी सहूलियत के हिसाब से सब चीज़ें भरेंगे नहीं, क्योंकि ऐसी मालकियत आपके पास नहीं है। भले ही आप सम्राट हैं अपने अंदर के साम्राज्य के, लेकिन इतनी भी मालकियत नहीं है कि आप दूसरे के साम्राज्य में घुसें और फिर उसको सब कुछ बदल बदल डालें। नहीं, ऐसा नहीं होता। वो पावर आपके पास है ही नहीं, तो आप दूसरे को नहीं बदल सकते। दूसरे के अंदर जो भरा हुआ होगा, उसी भरे हुए का प्रतिबिंब उसके व्यवहार में, उसकी बातों में, उसके शिष्टाचार में, हर चीज़ में झलकेगा। अब क्योंकि उसके अंदर जो भरा हुआ है उसका रिफ्लेक्शन उसने आप पर प्रोजेक्ट किया, उसने कुछ ऐसा कह दिया, कुछ नहीं किया या कुछ ऐसा कर दिया जिसकी वजह से आपको हर्ट फील हो रहा है। तो यहाँ पर समझिए कि हर आदमी अपने आप में सम्राट है, स्वतंत्र है। वो जैसा उसके अंदर भरा हुआ होगा उसी के आधार पर वो आपके साथ व्यवहार करेगा, कुछ कहेगा या कुछ भी ऐसा करेगा। अब आपको एक बात बहुत ही अच्छी तरीके से यहाँ पर समझनी होगी कि दूसरे को बदलने की बजाय आपकी दृष्टि अपने ऊपर होनी चाहिए, क्योंकि आपके अंदर बदलाव करेंगे आप, आपकी दृष्टि बदलेगी तो आपके लिए सृष्टि बदल जाएगी। अब क्योंकि हमने गलत ही सीखा था तो हमने दूसरे को जिम्मेदार माना कि इसने ऐसा कहा इसलिए मुझे हर्ट हुआ। अब हम ज़रा इससे अलग सोचते हैं, ज़रा अपना नज़रिया आज बदलते हैं। उसने जो कहा सो कहा, मैंने उसकी बात को अपने अंदर जाने दिया और मैंने उसे दोहराया, और मैंने उसे दोहराया तो मेरे अंदर के साम्राज्य में उथल-पुथल हो गई, इसलिए मुझे हर्ट हो रहा है, इसलिए मुझे कष्ट पहुंच रहा है। लेकिन अगर मैंने अपने साम्राज्य के दरवाजे बंद रखे होते तो उसकी कोई भी बात मेरे अंदर एंटर ही नहीं कर पाती। असंभव था एंटर करना। तो जब हमने एंट्री दी इसलिए वो अंदर आया, और अगर अंदर उड़ता हुआ तीर आएगा तो भाई वो तो फिर आपको भेदेगा ही भेदेगा ना। तो तीर से बचने के लिए एक ढाल होती है। आपने देखे होंगे ना ऐसे युद्ध जहाँ पर तीरंदाजी होती थी, तो क्या होता था, लोग ढाल का इस्तेमाल करते थे। तो अब आपको समझना है कि वो ढाल आपको अपने अंदर क्रिएट करनी है।
अब आप ये तो समझ गए कि आप अपनी दुनिया के मालिक हैं और आपके पास पूरा का पूरा अधिकार है, आपकी ज़िम्मेदारी है अपने आप को पूरी तरीके से सुरक्षित रखने की, और पूरा अधिकार है कि आप दूसरे की बात को बिल्कुल बेअसर कर दें। जैसे युद्ध की बात फिर करूँगी कि किसी ने आपकी तरफ बाण चलाया तो सामने वाला भी बाण चलाता है कि जो उसने चलाए हुए बाण है उसका असर ख़त्म करने का। तो ऐसे ही जब कोई आपको ऊल जलूल कोई बात कहता है तो उसने एक बाण फेंका आपकी तरफ जो आपको भेदना चाह रहा है, आपको तकलीफ़ देना चाह रहा है। आप क्या करें, आप भी अपना एक बाण चलाएं, लेकिन वहाँ पर क्या है, समझदारी का बाण चलाएं, यानी कि उसकी बात को बहुत अलग अर्थ देकर आप अपने आप को एक्सप्लेन कर लें। जैसे मैं आपको एक बात बताती हूँ, अभी क्या है कि कुछ दिन पहले की बात है और मैं अपनी डॉटर के लिए केक लेने जा रही थी। तो वहाँ पर मेरी डॉटर की एक फ्रेंड की मदर मुझे मिली जो कि काफ़ी हेल्दी थी, मतलब उनका वेट हंड्रेड प्लस होगा। अब मेरा वेट बिल्कुल मेंटेन रहता है, तो वो मुझसे बार बार मुझे देख के बोलती है, अरे बहुत कमज़ोर हो गई Kashika, बहुत कमज़ोर हो गई, बहुत कमज़ोर लग रही है। उन्होंने इसी बात को आठ दस बार रिपीट कर दिया, बहुत कमज़ोर, बहुत कमज़ोर, बहुत कमज़ोर। अब वो मुझे बार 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 कमज़ोर कर करके ऐसे ट्रिगर करना चाह रही थी कि जैसे मुझे अपने ऊपर ध्यान देना चाहिए, मैं वाकई में मेरी सेहत कुछ ख़राब हो गई है क्या, मैं कमज़ोर इतना इतना मैं कमज़ोर लग रही हूँ क्या। अगर मैं उनकी बातों को सीरियसली ले लेती तो एक यही चिंता मुझे पकड़ जाती कि मैं जो है ना बहुत ज़्यादा कमज़ोर हो रही हूँ, और फिर मैं इसको सोचती तो मैं अच्छी खासी सेहत मुझे अपनी कमज़ोर लगने लग जाती। लेकिन मैंने इस बात को इस तरीके से अपने अंदर एक्सप्लेन किया कि इनका खुद का वेट ज़्यादा है, तो ये अपने नज़रिए से मुझे देखनी है, तो इनके नज़रिए से तो मैं कमज़ोर ही हुई ना। अब कोई सौ किलो का इंसान कोई पचास किलो के इंसान को देखेगा तो उसको तो बहुत ही ज़्यादा कमज़ोर मैं लगूंगी ही। तो उनकी बात को दिल पर लेने के बजाय, ऑल तो उन्होंने आठ दस बार रिपीट किया, मतलब छोटी सी पाँच मिनट की मुलाकात में उनका शायद मुद्दा एक यही था, और उनके अपने अंदर की इन्फीरियरिटी को शायद वो छुपाने के लिए इस तरीके से बार बार मुझे ऐसे बोल रही थी। तो अब एक बात बताइए, आप इतना समझ जाएं कि सामने वाला आपको कमज़ोर नहीं कह रहा, वो अपने बहुत ज़्यादा बढ़े हुए वेट से जो परेशान है, जो उसके अंदर एक इन्फीरियरिटी है, उसने एक अपने सामने किसी फिट इंसान को देखा तो उसका प्रोजेक्शन वो गलत तरीके से कर रहा है। इतना बस अंडरस्टैंडिंग करके उस बात को दिल पे ले लेने, बुरे बुरा मान जाने या उसमें एक ऐसे थॉट प्रोसेस में खो जाने के बजाय जहाँ पर आप सेल्फ डाउट में चले जाएं कि मैं कहीं सच में ही तो कमज़ोर नहीं हो रही हूँ, क्योंकि मैंने ऐसे बहुत सारे देखे हैं लोग जो इस बातों की भी चिंता पकड़ कर बैठ जाते हैं। तो आप अगर उसी चीज़ का सही मीनिंग अपने आप को एक्सप्लेन कर लो तो वो बात वहीं पर ही उसी मोमेंट में ख़त्म हो जाती है।
तो उन्होंने इस तरीके से मेरे को ट्रिगर करने की कोशिश की इस बात के लिए और मैंने इस तरीके से एक्सप्लेन किया। तो उनका जो एक पर्पस था कि मुझे एक सेल्फ डाउट में डालें या मुझे एक चिंता में डाल दें, भले ही उनका पर्पस था इंटेंशनली या नहीं, एकदम मुझे देखते ही रैंडमली उनके मुंह से ऐसा निकल रहा था, लेकिन जिस तरह से वो रिपीटेशन बार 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 हो रहा था, तो उससे क्या होता है, उससे कोई भी बात बार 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 कोई रिपीट करता है तो वो महसूस होनी शुरू होता है। पाँच मिनट की छोटी सी मुलाकात है, नॉर्मल हाय हेलो करो, ढंग से करो, बात करो, छुट्टी। लेकिन आप बार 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 एक चीज़ रिपीट कर रहे हो, उसमें क्या है? तो आप इतनी बातों से भी, छोटी छोटी बातों से लोग ट्रिगर हो जाते हैं, लेकिन अगर आप सही तरीके से एक्सप्लेन कर लेते हैं तो बिल्कुल सही रहता है। ऐसी तमाम ऐसी बहुत सारी बातें होती हैं जिस पे लोग आपको हर्ट करने की कोशिश करते हैं। एक और मैं आपको एक छोटा सा किस्सा बताती हूँ कि एक बार संडे के दिन मेरी छुट्टी थी तो मैं घर पे थी, तो मेरी मदर इन लॉ की एक फ्रेंड I तो बोलने लगी, अरे आज तो भाई सालों में दिखाई दी है। तो मेरी मदर इन लॉ से बोली, भाई तुम्हें तो कभी इसके हाथ का एक गिलास पानी भी नसीब नहीं होता होगा, ये तो घर में रहती ही नहीं है। अब एक बात बताइए कि कोई इंसान हमारे घर में आया है, मेरी आज संडे की छुट्टी है, मेरी मदर इन लॉ मेरी क्या बॉन्डिंग क्या केमिस्ट्री है, उस बात को साइड में रखते हुए वो बस अपनी वो ट्रेडिशनल आंटियों टाइप की बातें करनी चालू कर दी। मुझे ट्रिगर करने की कोशिश की मैं ऐसा कुछ आ, बुरा मान जाऊँ या ऐसा करूँ। दो तीन बार मैंने कि भाई चाय वाय भी बना लेती है या सब भूल गई है तू काम काज के चक्कर में। इस तरीके से उन्होंने मेरे से बात करनी शुरू करी। अब बताइए वो आंटी हैं, अब मैं उनकी रिस्पेक्ट करूँ, उनकी बातों से ट्रिगर हूँ, उन्हें जवाब दूँ, क्या करूँ, ऐसे पचास द्वंद्व हमारे अंदर चल जाते हैं ना एकदम से। तो अब क्योंकि मैं समझती हूँ इन चीज़ों को कि लोगों की साइकोलॉजी को कि भाई ठीक है, वो आंटी जितनी भी पढ़ी लिखी हैं, जिस तरीके से उनका ट्रेडिशनल घर में एनवायरनमेंट है, बहू को डोमिनेट करने का, बहू से सारे काम करवाने का, और हमारे घर का एनवायरनमेंट बिल्कुल एकदम से अलग है। मेरी और मेरी मदर इन लॉ की केमिस्ट्री बिल्कुल अलग है, सब कुछ। तो ये इस बात से केमिस्ट्री से डीपली अनजान है और बस ये तो अपना जो इनके लाइफ के एक्सपीरियंसेस है, जो इनकी अपनी नेचर है, उसके हिसाब से ऐसे कर रही हैं। तो उनकी बातों से ट्रिगर होने की बजाय मैंने बिल्कुल हंसते हुए मुस्कुराते हुए बोला कि आंटी आप बताओ आपको क्या खाना है, क्या पीना है, मुझे सब आता है, मैं करती नहीं हूँ बट मुझे आता सब कुछ है अच्छी तरीके से। आप बोलो तो आज मैं फ्री हूँ, आपको सेवा का मौका देती हूँ, आप करिए अच्छे से, मुझे बताइए, मैं आपकी सेवा करूँगी, बताओ ऐसे। मैंने हंस कर इससे बोला, अच्छा तुझे सब कुछ आता है, भूली नहीं है, और तूने बहुत सालों से नहीं करा होगा बेटा। ऐसे कर मैंने कहा आंटी कितने भी सालों से ना कराओ, बट आपको नहीं पता आपकी ये बहू बहुत ही ज़्यादा जीनियस है, सब काम बहुत बढ़िया तरीके से कर लेती है, आप चिंता मत करो, भले ही मैं अपनी सास को एक गिलास पानी दूँ ना दूँ, मम्मी के लिए कुछ बनाऊँ ना बनाऊँ, आज बताओ आपकी क्या दावत करनी है। इस तरीके से नॉर्मली उस सिचुएशन को हंस के हैंडल कर लिया। तो वो जो आंटी मेरे को टेंशन छोड़ के जा सकती थी, उनका सारा प्लान एक मिनट में फेल हो गया।
तो ऐसे बेफजूल की बात करने वाले लोग हमारे आसपास घूमते रहते हैं किसी ना किसी बात पे, इस तरीके से हर्ट कर देते हैं। ऐसे छोटे मोटे बड़े सारे और भी किस्से होते हैं। अब चलो ये तो आप बोलेंगे कि ये तो फिर भी छोटी छोटी सी बातें थी, कई बातों में मैम इतनी बड़ी बड़ी बातें हो जाती हैं जिसको हम कैसे भूल करें। किसी ने ना मेरे को कुछ अपमान कर दिया, मेरे को बुलाया था फिर मेरे को पूछा नहीं, मेरे को धोखा दे दिया, मुझे हर्ट किया, ऐसे बड़ी बड़ी चीज़ें ना, मेरी बेइज्जती कर दी, मुझे मार दिया, मुझे गाली दे दी या कुछ भी इस तरीके से। तो छोटी बात हो या बड़ी बात हो, वो सब हमारे नज़रिए पर डिपेंड करती हैं, बात बात होती है। ये जो भी मैंने आपको दो अपनी लाइफ के अभी रिसेंट एग्जांपल्स दिए, ये भी बहुत लोगों के लिए बहुत बड़ी बात होती है, क्योंकि मैं इतने सारे अलग-अलग लोगों को मिलती हूँ तो इस तरीके के सिमिलर चीज़ें मैंने देखी जिससे इंसान बहुत ज़्यादा एंग्जाइटी भी पाल लेता है, उसके दिमाग में वो कई दिनों तक चलती है। तो बड़ी हो या छोटी हो, कोई भी बात हो, बात बात होती है। वो बड़ा छोटे का पैमाना हम ही लेकर बैठते हैं, हम ही उसे बड़ा या छोटा बना सकते हैं। किसी भी चीज़ को अगर आप बहुत ज़्यादा लंबे समय तक सोचोगे, बार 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 उसे एकदम पर्सनलाइज कर लोगे, उसको एकदम अपने दिल पर ले लोगे, एकदम सेल्फ ऐसे अटैक की तरह ले लोगे, तो क्या होगा, वो छोटी सी बात भी आपके लिए बड़ी बन सकती है। और अगर आपने उसका मीनिंग हाथ के हाथ चेंज कर दिया, आपने उसे बहुत लाइटली ले लिया, आपने उसे हंसी में उड़ा दिया, आपने दूसरे की नासमझी बेवकूफ़ी या उसे कोई भी ऐसे मैच्योरिटी का ऐसे नाम दे दिया आपने, तो वो चीज़ जो किसी दूसरे के लिए बड़ी है, आपके लिए बिल्कुल भी कुछ भी इफ़ेक्ट नहीं डालेगी, बिल्कुल इफ़ेक्टलेस हो जाएगी। तो कुछ भी ऐसा हो सकता है कि आपके लोग कुछ भी ट्रिगर करें। जैसे मेरी एक क्लाइंट थी, तो अभी उनकी जॉब चली गई है, तो वो इंडिया आ गई हैं, वो पहले बाहर जॉब करती थी, तो वहाँ पर वो एक मंदिर में गई। अब वो मंदिर में गई तो वहाँ पर कोई अंकल ने उनको देखा और बोला कि आजकल क्या कर रहे हो बेटा, और इतने लंबे समय तक, पहले तो कभी इंडिया आए नहीं, अब इंडिया आ गए हो और क्या बात है, जॉब वॉब ठीक चल रही है, इस तरीके से दो चार सवाल पूछ लिए। तो अब उनको वो बात बहुत हर्ट कर गई, बहुत ज़्यादा हर्ट कर गई। क्यों हर्ट कर गई? क्योंकि उनके अंदर पहले से ही ये चल रहा था कि यार अभी मैं जॉबलेस हो गई हूँ, मैं कैसे लोगों को फेस करूँगी, कोई मुझसे पूछेगा कि यहाँ पर कैसे होते लंबे समय तो पहले थे नहीं, तो मैं क्या जवाब दूँगी, लोगों को पता चल जाएगा कि अभी मैं जॉबलेस हूँ। ये उनकी अपनी पहले से ही पचास इनसिक्योरिटी उनके अंदर चल रही थी। इसलिए वो जो नॉर्मल सी बात थी अंकल की, अंकल को पता भी नहीं कि उनकी लाइफ में क्या चल रहा है, लेकिन वो उनके लिए बहुत बड़ी हो गई। जैसे उन्होंने एकदम से उनकी लाइफ के सीक्रेट्स कहीं से जान लिए हैं या वो उनको बुरा फील कराने के लिए कर रहे हैं, और बहुत हर्ट, बहुत ज़्यादा रोना, परेशान होना, इतना ओवर थिंक करना उसके बारे में, बार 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 डिस्कस करना इस चीज़ को, रीअश्योरेंस लेना कि उन अंकल का क्या मतलब था, वो मुझे कैसा फील कराना चाह रहे थे, क्या जानना चाह रहे थे, मुझे क्या करना चाहिए था, वगैरह वगैरह। इतना कंसर्न हो गया। क्यों? क्योंकि वो उनके अंदर की इमोशनल वीकनेस थी, उनके अंदर की इनसिक्योरिटीज़ ने उस बात को इतना मैग्नीफाई कर दिया। तो किसी दूसरे की बात में कोई इतना ख़ास दम नहीं होता है। हमारे किस तरीके के रिएक्शंस होते हैं, हम कैसे सिचुएशंस को हैंडल करते हैं, कैसे रिस्पॉन्स देते हैं, क्या मीनिंग देते हैं, उस बात पर डिपेंड करता है कि हम हर्ट होंगे या हम रिलैक्स रहेंगे, हम बिल्कुल एकदम अच्छा नॉर्मल फील करेंगे। क्योंकि वास्तव में किसी इंसान की हैसियत ही नहीं है, किसी को इतनी मालकियत ही नहीं है कि कोई आपको हर्ट कर सके। अगर आप हर्ट हो रहे हैं तो ये सोलोली आप अपनी वजह से हो रहे हैं, क्योंकि आपके अंदर कुछ इनसिक्योरिटी है, कुछ इन्फीरियरिटी है, आपके अंदर के कुछ फियर्स हैं, आपकी रॉन्ग लर्निंग हुई हुई है, आपको ढंग से सिचुएशन को एक्सप्लेन करना नहीं आता, आपकी एक्सेप्टेंस की पावर कम है, आप ओवर रिएक्टिव हैं, आप इमोशनली इनकेपेबल हैं सिचुएशंस को हैंडल करने के लिए, आपके अंदर लॉजिक की कमी है और आप सेल्फ डाउट में बहुत जल्दी चले जाते हैं। आपके अंदर स्ट्रांगली सिचुएशन को फेस करने की, चैलेंजेस को फेस करने की, एकदम से वाकपटुता जिसको कहते हैं ना, एकदम प्रॉम्प्ट जवाब देने की वो क्षमता कम है। तो ये सब चीज़ें आपके पार्ट पर ख़राब है, आपके पार्ट पर गलत है, इसलिए आप पर इतना अफेक्ट पड़ रहा है। क्योंकि जब भी कोई भी आप पर अटैक करने की कोशिश करता है किसी भी तरीके से, आपके पास हमेशा एक चॉइस होती है बचने की। और आप अगर बहुत ज़्यादा बैकफायर करने में लग जाते हैं कि नहीं इसकी हिम्मत कैसे, इसने एक कहा तो अब मुझे चार कहना है, ठीक है, तो क्या कर रहे हैं आप, अपना टाइम एनर्जी वेस्ट कर रहे हैं और आप अपने अंदर गलत एक्सपीरियंसेस भर रहे हैं। मतलब आप अगर अपने अंदर के साम्राज्य की दुनिया के मालिक हैं तो ज़रूरी है अपने अंदर कूड़ा डालना। अरे अपने अंदर को साफ़ सुथरा रखो, और कहीं बाहर अगर शिट नज़र आ रही है किसी के दूसरे के उसमें तो ज़रूरी है वहाँ एंटर करना, अवॉइड करो उसे। जब आपको लग रहा है कि कोई पर्सन ऐसा है कि आपको बार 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 ट्रिगर करने की कोशिश कर रहा है और आप बार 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 एक्सप्लेन भी करके अपने आप को नहीं बचाना चाहते, क्योंकि क्यों हम बार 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 किसी की शिट लें और फिर बार बार उसको क्लीन करें, नहीं, तो ऐसे इंसान से आप अलग हो जाओ। बिल्कुल उससे एक ऐसी बाउंड्री क्रिएट कर लो, उसको समझ लो कि ये इंसान ऐसा ही है, जब तक ये अपना रवैया नहीं बदलेगा, अपनी सोच नहीं बदलेगा, तब तक मुझे इसके सर्कल में नहीं रहना है। अब कोई फैमिली मेम्बर ऐसा हो जाता है जो बार बार हमें नेगेटिव बोल रहा है, हर्ट कर रहा है, ठीक है, ताने दे रहा है। जैसे बहुत सारी फैमिलीज़ में ऐसे बहुत होता है कि फ़ीमेल्स को बहुत ताने सुनने मिलते हैं, माँ बाप बच्चों को बहुत ताने देते हैं, बात बात पे हर्ट करते रहते हैं, ऊंची आवाज़ में चिल्ला के, कुछ अपशब्द बोलकर, इस तरीके से हर्ट करते रहते हैं। तो ऐसे बहुत सारे होते हैं कि जिनको हम छोड़ भी नहीं सकते हैं, है ना, उनसे दूर जा ही नहीं सकते हैं, उनको हमें साथ में रहना ही पड़ता है। तो ऐसे लोगों से एक इमोशनल बाउंड्री बना कर रखो, लोगों के पैटर्न्स देखो, लोगों की आदतें देखो कि वो किस तरीके के हैं। अगर आपको लग रहा है कि फैमिली मेम्बर या कोई भी टॉक्सिक एनवायरनमेंट क्रिएट कर रहा है घर में, टॉक्सिक पर्सन है, कोई नार्सिसिस्ट टाइप का पर्सन है, वो हर्ट कर रहा है, तो आप समझ जाओ कि वो ऐसा पर्सन, आप उसे एक्सेप्ट कर लो। क्योंकि जब आप एक पर्सन को एक्सेप्ट कर लेते हो, देखो अब ये चिल्लाएगा, ये कड़वा बोलेगा, इसकी तो आदत ही गाली देकर बोलने की, इसकी तो आदत ही चार बुराइयाँ करने की है, इसकी तो आदत ही है ये इस तरीके से मैनिपुलेट करता है। आपको समझ में आ गया कि मौका परस्त इंसान है, हाँ, ज़रूरत होगी तो मीठा बोलेगा, नहीं तो ऐसे कड़वा बोलेगा, अभी पता ही नहीं है कि कब कैसे ट्रीट करेगा। आपको जब पता चल गया है कि लोग कैसे हैं तो आप उन्हें एक्सेप्ट करो। एक्सेप्टेंस का मतलब मैं ये नहीं कह रही हूँ कि आप उनको अलाउ कर दो, नो, एक्सेप्ट करने का मतलब सिर्फ ये है कि समझ जाओ कि ये पर्सन ऐसा है, ये जब मुंह खोलेगा तो ये इसके मुंह से ऐसे कहते हैं ना बदबू ही आनी है, शिट ही निकलना है इसके मुंह से। तो आप क्या कर रहे हो, उस चीज़ का अपने ऊपर से आप इफ़ेक्ट ख़त्म कर रहे हो, क्योंकि फ़र्क ही पड़ना बंद हो जाता है। जब पता है अरे चिल्लाएगा तो हम अंदर अंदर क्या चलता है, अभी कुछ नहीं, थोड़ी देर का नाटक है, अभी चिल्लाएगा, इस तरीके से बोलेगा, ये सब करेगा, कुछ नहीं है ऐसे। मतलब आप अपने अंदर से बिल्कुल क्लैरिटी रख लो तो आप पर उस चीज़ का इफ़ेक्ट होना बंद हो जाएगा। लेकिन जब भी आपको अरे ऐसे ही, अ, क्यों बोला, क्या इसको इतनी समझ नहीं है, इसको बदल नहीं जाना चाहिए, जब तक आपके अंदर ये रहेगा कि कोई बदल जाए और ऐसा क्यों बोला, क्या इसमें इतनी भी समझ नहीं है, मतलब कहीं ना कहीं आप एक कोशिश में लगे हुए हो कि उस इंसान को बदल दो, आप उम्मीद में हो और वो चीज़ पॉसिबल नहीं है, तो आप बार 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 इसी फॉल्स होप में हर्ट होते रहोगे, एक्सपेक्टेशन जो फालतू की पाल रहे हो, क्योंकि जब तक उसे रियलाइज़ नहीं होगा वो नहीं बदलेगा। आपके रियलाइज़ होने से कि उसको बदलने की ज़रूरत है वो नहीं बदलेगा, उसके रियलाइज़ होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, तब वो बदलेगा। तो किसी को फजूल में बदलने की कोशिश मत करो, आप अपना देखो कि आप अपने आप को बदलो और अपने अंदर की एक्सेप्टेंस पावर को बढ़ाओ, अपने अंदर की इनर स्ट्रेंथ को बढ़ाओ, आप अपने अंदर की रेजिलेंस पावर को बढ़ाओ, आप अपने अंदर एक क्लैरिटी लेकर आओ कि कोई भी इंसान मुझे हर्ट नहीं कर सकता, मैं किसी भी सिचुएशन को, किसी पर्सन को कैसे रिस्पॉन्ड करती हूँ उस बात पर डिपेंड करता है कि मैं कैसा फील करती हूँ, क्योंकि मेरे एक्शंस, रिएक्शंस सब बहुत मायने करते हैं। मेरे अंदर के इमोशंस, मेरे अंदर कैसा थॉट प्रोसेस चलेगा, मेरी बॉडी में कितना कंफर्ट होगा, मेरे माइंड में किस तरीके के थॉट चलेंगे, मैं क्या करूँगी, ये सब कुछ मेरे कंट्रोल की बात है, क्योंकि ये सब कुछ मुझ पर डिपेंड करता है। तो आप ऐसे लोग जो बार-बार आपको हर्ट करते हैं डायरेक्टली, इनडायरेक्टली, किसी भी वे में, तो उनको बदलने की बजाय, उनसे एक्सपेक्ट करने की बजाय उनको एक्सेप्ट कर लो कि ये ऐसे हैं और उनसे एक इमोशनल डिस्टेंस क्रिएट कर लो। अब वो इमोशनल डिस्टेंस कैसे क्रिएट करना है, सबको क्रिएट करना होता है, बस सिंपली दो मिनट की प्रैक्टिस से मैं आपको बताती हूँ। अपनी आंखें बंद कर कर अपने आप को रिलैक्स करो और जिस भी सुप्रीम पावर में आप भरोसा रखते हो तो उससे पहचान जोड़ने के लिए जो भी रूप आप आ, जानते हो, कोई भी भगवान का, देवी देवता या कोई भी रूप, किसी भी अल्लाह है ना, जीसस, कोई भी, तो आप ना उनको बस ऐसे डिवाइन पावर को इमेजिन करो कि आज उन्होंने आपके अंदर ये विजडम भर दिया है और आपको ये रियलाइज़ हो गया है कि सब कुछ आपके हाथ में कंट्रोल है और आपको ये एक सीक्रेट रिवील हो गया है।
और वहाँ से आपको डिवाइन सोर्स से ब्लेसिंग आ रही है और वो ब्लेसिंग आपके चारों तरफ एक बाउंड्री क्रिएट कर रही है। और अपने फेवरेट कलर में उस बाउंड्री को देखो अपने चारों तरफ और देखो वो पूरी बाउंड्री में आप पूरा कवर हो, एकदम सेफ हो, प्रोटेक्टेड हो, हैप्पी हो और ये आपका अपना सेफ जोन है। और यहाँ पर इस बाउंड्री में से एक छोटी सी विजडम विंडो है, बहुत छोटी सी विजडम विंडो है। उस छोटी सी विजडम विंडो का जो दरवाज़ा है वो अंदर से ही खुलता है, बाहर से कुछ नहीं खुल सकता उसमें। और उस छोटी सी विजडम विंडो में से जब आप देखते हो कि हाँ ये चीज़ अंदर लेने लायक है, क्वालिटी है, मेरी लाइफ को आगे बढ़ाएगी, अच्छा करेगी, तो आप उसे एंट्री देते हो। अगर आपको लगता है कि ये सब बोगस बकवास फिजूल की बातें हैं और इससे सिर्फ और सिर्फ मेरा नुकसान ही होगा, तो आप अपना दरवाज़ा बंद रखते हो उस विजडम विंडो का। तो आप जस्ट अपनी इमेजिनेशन में इस तरीके से अपनी उस वॉल को, प्रोटेक्शन वॉल को बहुत अच्छी तरीके से उस बाउंड्री को क्रिएट कर लो। अपने फेवरेट कलर में उसको लिटरली देखो, इमेजिन करो, उसको फील करो कि जैसे हमारी बाउंड्रीज होती है ना, अब बाउंड्री हमारी है, कोई उसके बाहर से कुछ ऐसे डालने की कोशिश करे तो क्या बाउंड्री से टकरा कर बाहर चला जाएगा ना। जैसे ये बाउंड्री है सपोज, तो अब किसी ने डाला है यहाँ पे कुछ, यहाँ से यहाँ से टकरा कर ये वापस जा रहा है, क्यों? क्योंकि मेरे आगे ही बाउंड्री है। तो अपने फेवरेट कलर में देखो, आपके चारों तरफ एक बाउंड्री बन गई है और बस उसमें छोटी सी विजडम विंडो है। जो भी कुछ आपको लगता है कि सही है, बात वैल्यूएबल है, मेरी लाइफ को आगे बढ़ाने वाली है, मेरे को सपोर्ट करने वाली है, उसको एंट्री दो अपने अंदर, क्योंकि उसका सारा कंट्रोल क्या है, अंदर से खुलती है, वो बाहर से नहीं खुल सकती है। तो इस तरीके से आप अपनी इमोशनल बाउंड्री क्रिएट करके रखो और लोगों से, सिचुएशन से डिटैच होना सीखो। डिटैच होना क्या है, कितना आसान है, जस्ट एक कॉन्शियस आपका डिसीजन कि मेरी ज़िंदगी इंपॉर्टेंट है, मेरी खुशियाँ इंपॉर्टेंट है, मेरे कंट्रोल में है, ये मैं मालिक हूँ। ये मालकियत, मालिक बनाकर तो भेजा था ईश्वर ने आपको, लेकिन आप अपने आप को नौकर समझने लगे। इसमें उस परम शक्ति की क्या गलती है? आपकी गलती है। लेकिन आज भी गलती सुधार लो, कोई बात नहीं, और अपने अंदर की मालकियत अपने पास ले लो और बस अपने आप को उस बाउंड्री में हमेशा रखो और समझो कि जो दूसरा कोई भी आता है, जैसे उसकी नेगेटिविटी, उसका चिल्लाहट, उसका गुस्सा है ना, उसकी कड़वाहट, कुछ भी आपकी तरफ आने को कोशिश करती है, तो आपकी जो बाउंड्रीज आपको प्रोटेक्ट कर रही है, जैसे ही वो आता है आपकी बाउंड्री से टकराता है और उसमें ऐसी पावर है, क्योंकि वो डिवाइन पावर से बनी है ना, तो ऐसी पावर है कि वो सब कुछ डिज़ोल्व हो जाता है बाहर के बाहर ही और वहीं पर ही ख़त्म हो जाता है, एकदम से बिल्कुल वैनिश हो जाता है वहीं पर ही, बिल्कुल ख़त्म। और आप एकदम हैप्पी प्रोटेक्टेड रहते हो, जिसको कहते हैं ना चिकना घड़ा, अब कोई असर ही नहीं रहा, बिल्कुल ऐसे बन गए हैं। अब आप कहेंगे ये थोड़ा मुश्किल है। देखो शुरुआत में ना जब आप कोई भी चीज़ प्रैक्टिस में लाते हो और उसको अपने जीवन में उतारते हो तो हर चीज़ ही मुश्किल लगती है। एक छोटे बच्चे से पूछो, वो कहेगा चलना बहुत मुश्किल है। आप जैसे कहोगे आसान है, क्योंकि अब आप इतना चल चुके हो तो आपके लिए चलना दौड़ना सब आसान है। लेकिन एक छोटे बच्चे से पूछो, वो कहेगा बहुत मुश्किल है। आप छोटे बच्चे से पूछो ए बी सी डी, बोलेगा बहुत मुश्किल है लिखनी ए बी सी डी। अब आप क्या है पूरे के पूरे बड़े बड़े सेंटेंस पढ़ लेते हो। तो हर चीज़ जब आप शुरू करते हो तो मुश्किल ही लगती है, लेकिन जब आप उसे बहुत प्रैक्टिस कर लेते हो तो वो आसान हो जाती है। पता है आपको, पहले मैं भी ना बहुत सेंसिटिव थी, मेरे को भी ना बहुत ज़्यादा चीज़ें हर्ट हो जाती थी और ऐसे दिल पे लगा लेती थी, रो भी देती थी। ऐसा नहीं है कि अब कभी नहीं रोती हूँ, लेकिन मुझे रुलाना बहुत मुश्किल है अभी। अब आसानी से नहीं रो सकती, किसी के पसीने छूट जाएंगे, है ना। और वो भी जब मेरी खुद का वो होगा कि हाँ मुझे अपने आप को रिलीज़ करना है तब रोऊंगी मैं। लेकिन ऐसा हमेशा से नहीं था। आज से अगर मैं ऐसे मानो पंद्रह साल पहले की बात करूँ तो मैं आसानी से रो दिया करती थी, तो बहुत ज़्यादा चुभ जाती थी बातें, ऐसे हर्ट हो जाती थी। अब नहीं होती। क्यों? क्योंकि प्रैक्टिस कर करके कर करके मैंने अपने आप को इतना स्ट्रांग बना लिया है। तो हम सब एक जैसे ही होते हैं, हम सबको ही समय समय पर बहुत सारी चीज़ें ज़िंदगी सिखाती है, हमारे अनुभव सिखाते हैं और हम धीरे धीरे अपने आप को मजबूत करते रहते हैं। तो ये जो आप एक इमोशनल बाउंड्री क्रिएट करेंगे ना, और ये आपने यहाँ मान लिया, फीड कर लिया कि जो भी कुछ नेगेटिविटी आ रही है, कुछ भी हर्ट, कुछ भी चालाकी आ रही है, वो आ रही है मेरी वॉल से टकरा कर और सब ख़त्म हो जाती है, वहीं पर वैनिश हो जाती है, क्योंकि वो डिवाइन पावर ने मुझे ब्लेस किया हुआ है। तो वहाँ पर बस इस छोटे से यहाँ पर बिलीफ से वो सब चीज़ें आपके लिए एज it is काम करेंगी, क्योंकि जिस भी बात पर आपका दिमाग विश्वास कर लेता है वो आपकी रियलिटी बिल्कुल पक्का हो जाती है। आ, आपने अपने दिमाग में ये कर लिया कि मेरे चारों तरफ वो इमोशनल जो मेरे को प्रोटेक्ट करने वाली बाउंड्री है, जो वॉल है, वो डिवाइन पावर ने दी है मुझे, उसने उन्होंने बनाई है, और उनकी पावर से हर तरीके की नेगेटिविटी एकदम ख़त्म हो जाती है, क्योंकि उसमें पॉजिटिविटी इतनी है ना, एकदम से बिल्कुल ख़त्म हो जाती है वो। तो आपके लिए ऐसा ही होगा, वो सारी चीज़ें जो दूसरा कोई चीज़ चला रहा होगा आपके कानों में वो वॉल्यूम कमी हो जाएगी बिल्कुल। आपके वर्ड्स ऐसा लगेगा उसके वर्ड्स फ्लोट करके ऐसे जा रहे हैं, कहीं गायब हो गए हैं। उसके एक्सप्रेशंस आपको बिल्कुल ब्लर दिखाई देंगे, कुछ भी नहीं दिखाई देगा, मतलब उसके किसी भी एक्शन से फ़र्क नहीं पड़ेगा। फिर वो जो इंसान आपको हर्ट करना चाह रहा था, आप अपनी किलर स्माइल से उसको एहसास दिला दोगे, ओ भाई तू टाइम वेस्ट कर रहा है, चल जाके दूसरा कोई देख, मेरे पे तेरी दाल निकलने वाली है। और आपकी एक किलर स्माइल सामने वाले की सारी मेहनत बेकार कर सकती है। तो कोई आपको हर्ट नहीं करता मेरे प्यारो, मेरे दुलारो, ये आपकी खुद की वीकनेस होती है जो आप हर्ट होकर बैठ जाते हैं। अरे यारो एक फैसला तो लो मेरे प्यारो, एक फैसला तो लो कि मेरी इस अर्थ पर जो विज़िट है वो लिमिटेड टाइम के लिए है और मुझे तो यहाँ पर बिंदास खुशी से नाचते हंसते मुस्कुराते जीना है और ऐसे ही ज़िंदगी जीनी है। किसी की इतनी हैसियत ही नहीं है, मजाल ही नहीं है जो तुम्हें हर्ट कर दे। लेकिन वो कितनी भी बड़ी बात हो जाए, लोगों को ना मौका चाहिए होता है ना, कोई ज़रा सा आपकी ज़िंदगी का पंगा हो पता चल जाए, भाई सब इतना रिपीट करेंगे, इतना रिपीट करेंगे, रिपीट करते करते आपको ऐसा करें कि चुभती हुई बातें बार बार कहो। लेकिन यहीं पर कोई कितनी भी बार कहकर अपना टाइम वेस्ट कर लेगा, अगर आपने अपनी ज़िंदगी में कुछ गड़बड़ हुई हुई है उसको एक्सेप्ट कर लिया तो, अगर आप इन्फीरियर फील नहीं कर रहे हैं तो, अगर आप अपनी ज़िंदगी के प्रति पूरे समर्पण भाव से एक्सेप्ट करके जी रहे हैं तो किसी की मजाल नहीं है जो आपको कुछ बुरा फील करा सके।
बुरा केवल उसी को फील कराया जा सकता है जो अपने अंदर खुद बुराई की भावनाओं को जगह दे चुका है पहले। जैसे मैंने बताया ना एक एग्जाम्पल कि उस लड़की का कि वो खुद ही ऐसे इन्फीरियर फील कर रही थी, खुद ही उसको ऐसा लग रहा था, इसलिए उसको अंकल जी की बातें एकदम से ऐसा लगा। तो जब आप अपने अंदर खुद ही ऐसा सोच कर फील कर रहे होते हैं तो वो चीज़ आपको बाहर जब भी कहीं से भी उसका कोई भी किसी भी वर्जन में रिफ्लेक्शन लगता है, तब आपको वो चीज़ हर्ट करती है। तो कोई आपको हर्ट नहीं करता, आप खुद ही दोषी हो, आप खुद को हर्ट करते हो। तो दूसरों की बातों से तो आपको ऐसे बाउंड्री बना के आपने प्रोटेक्ट कर लिया, अब अपने आप को भी तो सुधारना है। तो अपने आप को अपने जीवन के बारे में राइट एक्सप्लेन करना सीखो। कोई गलती हो गई है, माफ़ करना सीखो, एक्सेप्ट करना सीखो और अपने जो भी गलत बिलीफ बनाए हुए हैं आपने जीवन में उसको सुधारो, वरना बड़ा पछताओगे। अपने अंदर कूड़ा भर के रखोगे तो खुद से बास मार रहे होंगे, है ना? तो खुद से परेशान होंगे, चिड़चिड़ाए हुए होंगे, झीक रहे होंगे, फिर बहुत ज़्यादा परेशान हो रहे होंगे और खुद ही अपनी हालत इतनी बेचारी कर कर और फिर आप दोष दूसरों को दे रहे होंगे कि ये दूसरे की वजह से हो रहा है। अरे नहीं, तुम तो पहले ही बारूद बने हुए थे, जरा सी कहीं से चिंगारी आई और तुम फट पड़े। तो वहाँ पर दूसरे की गलती नहीं है, तुमने पहले खुद को इतना क्यों भर रहा था, क्यों इतना बारूद बना रखा था कि दूसरे की हल्की सी चिंगारी से तुम फट पड़े, एकदम से रो पड़े, बिलख पड़े, इतने हर्ट हो गए, बौखला गए। तो अपनी गलती को भी समझो और अपनी गलती को सुधारो, तब जाकर इस हर्ट के जो ड्रामा होता है ना, जो खेल खेल रहे होते हैं, उससे बचा जा सकता है। वरना क्या होगा, आप एकदम से परेशान हो जाओगे और आपको ज़िंदगी भर समझ में ही नहीं आएगा और आप ज़िंदगी भर दूसरों पे दोषारोपण करते करते अपनी ज़िंदगी को गवा दोगे, निकाल दोगे, परेशान हो जाओगे। तो सबसे पहले अपने ऊपर काम करो। तो अपने ऊपर काम करने के लिए लिखो, मेरी इमोशनल वीकनेसेस जो हैं मेरे अंदर के, मेरे बारे में जो मैंने गलत बिलीफ बना रखे हैं वो ये हैं, मेरी लाइफ में ये ये चीज़ें अभी मुझे फिक्स करनी है, ये ये चीज़ें मुझे इम्प्रूव करनी है। अपना पहले सेल्फ इम्प्रूवमेंट करो। जब अपने अंदर चट्टान बन जाओगे ना, आत्मविश्वास से भर जाओगे, अपने अंदर पॉजिटिविटी भर लोगे, फिर कोई असर नहीं होने का किसी की भी बात का, किसी की भी बात का कोई भी असर नहीं होने का। अपने अंदर इस बात को पूरी तरीके से बिठा लो। लेकिन जब तक अपने अंदर खोखले रहोगे, कमज़ोर रहोगे, जब भी तक दूसरों की बातों का फ़र्क पड़ेगा और आपको ऐसा लगेगा कि शायद दूसरा मेरे दुख का कारण है। कोई दूसरा कारण हो ही नहीं सकता, आप ही कारण हो और आप ही के पास निवारण है। अपने अंदर जो कूड़ा कचरा भर रखा है उसकी सफाई करो, क्योंकि आप अपने अंदर की दुनिया के साम्राज्य के मालिक हो। और ज़रा मालकियत फील कर कर तो देखो, फिर देखो ऐसे लोगों के बीच में रहकर भी बादशाहों की तरह हंसोगे, मुस्कुराओगे, खिलखिलाओगे और ज़िंदगी सुकून से भर जाएगी। तो बहुत अच्छी तरीके से समझ में आ गया होगा ना? हम्म? चलो अब जल्दी से ये वीडियो सबके साथ शेयर करो और KJ Talks पर तो जुड़े रहना ही है ना। नए हो तो सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि मैं आपसे बहुत प्यार करती हूँ और आपके लिए इस तरीके की विजडम लेसन्स लाती रहती हूँ और अलग अलग टॉपिक्स पर इस तरीके से और भी वीडियोस बनाती रहूँगी। आपको किसी भी और टॉपिक पे क्लैरिटी चाहिए, वीडियो बनवानी है तो आप ज़रूर कमेंट कर कर मुझे बताएं, क्योंकि आपके कमेंट से ही मुझे पता चलता है कि आप मेरी वीडियो से कितना सीख रहे हैं, कितना कनेक्टिविटी फील हो रही है। और आप अपना खास ख्याल रखना। मैं मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में।